आज का वीडियो mechanical engineering स्पेशल है। अगर आप mechanical engineering में डिग्री डिप्लोमा कंप्लीट करके रखा है और mechanical engineering सेक्टर में production engineer बनना चाहते हैं, production engineer हिसाब से आप आपका करियर फ्यूचर बनाना चाहते हैं, ढेर सारे पैसा कमाना चाहते हैं, लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद रहेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shibsankar, स्वागत करता हूं आप सभी का Engineer Shibsankar यूट्यूब चैनल पर। तो बहुत इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल वीडियो है, तो वीडियो को स्टार्ट कर लेता हूं। दोस्तों ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियोज में आप लोगों को बता चुका हूं, production इंडस्ट्रीज का बैकबोन माना जाता है। आप किसी भी इंडस्ट्रीज का बात करें, ऑटोमोबाइल का बात करें, एफएमसीजी का बात करें, फार्मास्यूटिकल कंपनीज का बात करें, हर एक इंडस्ट्रीज का production बैकबोन होता है। तो आज का दिन में 2022 या तो फिर 2023 में आप production engineer बनना चाहते हैं, production डिपार्टमेंट के साथ जुड़ना चाहते हैं, तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छा डिसीजन होगा। तो दोस्तों देखिए, जब मैंने स्टूडेंट्स था मेरे को बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था इंडस्ट्रीज में कौन सा कौन सा रूल्स, कौन सा कौन सा मेथड यूज होने वाला है। बट मैंने जब 2-3 साल इंडस्ट्री में गुजारा, उसके बाद मेरे को पता चला बहुत सारे इंडस्ट्रियल रूल्स के बारे में, मेथड के बारे में, प्रोसेस के बारे में। तो मैंने ये चाहता हूं आप लोगों को पहले से ही जानकारी दे दूं इंडस्ट्रियल टर्म के बारे में। वो सारे टर्म के बारे में आप लोगों को जानकारी रहे तो इंडस्ट्री में ग्रोथ लाना, इंडस्ट्री में आगे बढ़ना आपके लिए काफी ज्यादा आसान हो जाएगा। बात को सिंप्लीफाई कर दूं, अगर आप एक mechanical engineering स्टूडेंट्स है या तो फिर फ्रेशर इंजीनियर्स बनने जा रहा है, इसी वक्त आपको बहुत सारे टर्म, बहुत सारे रूल्स, रेजोल्यूशन, बहुत सारे प्रोसेस के बारे में पहले से पता होना चाहिए। जैसा कि मैंने एक production engineer हूं, तो production related term, production related topic, production related method का जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को दूंगा। दोस्तों एट फर्स्ट आप लोगों को बताना चाहूंगा, इंडस्ट्री में जितना भी प्रोसेस, जितना भी मेथड्स, जितना भी रूल्स यूज होता है, ज्यादातर प्रोसेस जापान से डेवलप होकर आते हैं, क्योंकि जापानीज में एक्यूरेसी बहुत ज्यादा है, ऑनेस्टी बहुत ज्यादा है, मेजरिंग स्किल बहुत अच्छा रहता है जापानीज लोगों का अंदर, जापानीज मशीनरीज बहुत अच्छा से काम करता है। तो पूरा दुनिया चाहता है जापानीज मेथड, जापानीज रूल्स को यूज करके उनका इंडस्ट्रीज को आगे बढ़ाने के लिए। तो ऐसे ही इंडिया में भी जापानीज प्रोसेस, जापानीज रूल्स ज्यादातर यूज होता है। तो एट फर्स्ट जो रूल्स के बारे में बात करूंगा, अगर आप एक production engineer बनने जा रहा है तो पहले आपको जो पॉइंट का ऊपर ध्यान रखना है वो है प्रोडक्टिविटी। देखिए प्रोडक्टिविटी के बारे में आपको पता होना चाहिए। प्रोडक्टिविटी के बारे में अगर आपको पता नहीं है तो गूगल पे जाके सर्च आउट करें, यूट्यूब पे जाके बहुत सारे वीडियो अवेलेबल मिल जाएगा, देखे, समझे, सीखे। प्रोडक्टिविटी के बारे में पता होना चाहिए। दूसरा जो पॉइंट के ऊपर बात करना चाहूंगा वो है फाइव एस। तीसरा जो पॉइंट के ऊपर बात करना चाहूंगा वो है काइजन। देखिए दोस्तों, काइजन चेंज फॉर बेटर, कुछ अच्छा करना है, इंडस्ट्री में कुछ बदलाव लाना है, कुछ बेटर करना है, जो प्रोसेस है उसको चेंज करना है, जो भी होता है जो चेंज किया जाता है उसको काइजन प्रोसेस बोला जाता है। तो उसके ऊपर ऑलरेडी यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोज अवेलेबल है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। फाइव एस के ऊपर भी बहुत सारे वीडियोज आपको मिल जाएगा।
साथ में पोकायोके, ये पॉइंट के साथ भी आप लोगों को पहले से ही पता होना चाहिए। देखिए पोकायोके error proofing device, human error या तो फिर मशीन का जो एरर्स होता है उसको कंट्रोल करने के लिए एक डिवाइस यूज किया जाता है जिसको पोकायोके बोला जाता है। तो वो जो डिवाइस है उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। और फोर्थ जो पॉइंट के ऊपर बात करना चाहूंगा वो है एसओपी, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीड्योर। आप जो भी काम कर रहा है उसका कुछ स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीड्योर होगा, उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। मेनली आप production engineer बनने जा रहा है, आपको सिर्फ production नहीं है, साथ में basic quality, basic safety, basic maintenance, ये सारे टॉपिक के ऊपर भी, ये सारे टर्म के ऊपर भी पता करना पड़ेगा, नॉलेज रखना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, बेसिक जो क्वालिटी होता है, seven QC tool, quality control का एक बहुत बड़ा टूल होता है, उसके बारे में भी आपको जानकारी रखना चाहिए। व्हाई व्हाई एनालिसिस के बारे में भी जानकारी रखना चाहिए। कुछ मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट जैसा कि होता है वर्नियर कैलिपर, माइक्रोमीटर, ये सारे जो इंस्ट्रूमेंट रहता है इसको भी यूज करना आना चाहिए। बहुत सारे क्वालिटी टर्म के बारे में आपको पता होना चाहिए, जैसे कि ऑडिट, प्रोडक्ट ऑडिट हो जाता है, प्रोसेस ऑडिट होता है, ये सारे ऑडिट के बारे में अगर आपको पता रहे तो आपके लिए इंडस्ट्री में ग्रो करना बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा। दोस्तों सेफ्टी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, पीपीईज। तो दोस्तों जैसा कि हमारा सेफ्टी शूज आ जाता है, आर्म स्लीव आ जाता है, चश्मा, एप्रोन, ये सारे आ जाता है, तो इसके बारे में भी आपको पहले से ही पता होना चाहिए। साथ में अनसेफ एक्ट, अनसेफ कंडीशन, इसके बारे में भी पता होना चाहिए। देखिए दोस्तों, अगर आप एक स्टूडेंट है तो पेन और पेपर पे लिखते रहिए भाई, मैंने बहुत सारे पॉइंट आप लोगों को बता रहा हूं बातों बातों में, बात समझ पा रहा है। ये सारे जो टर्म है, ये सारे जो जापानीज मेथड्स है, आपको इंडस्ट्री में जाके स्टेप बाय स्टेप हर एक कदम पे मिलेगा। ये फाइव एस का बात करें, प्रोडक्टिविटी का बात करें, पोकायोके का बात करें, काइजन का बात करें, सेवन क्यूसी टूल का बात करें, व्हाई व्हाई एनालिसिस का बात करें, बहुत सारे टर्म मैंने बोल रहा हूं आप लोगों को, नोट करते रहिए साथ में। अगर आप लोग चाहते हैं तो मैंने ये सारे टर्म के ऊपर डिटेल में डेडिकेटेड वीडियो बना के प्रोवाइड करूंगा, बट उसका कोई जरूरत नहीं लगता है क्योंकि ऑलरेडी इंटरनेट पे, यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है। दोस्तों देखिए, जब मैंने स्टूडेंट्स था मेरे को बताने वाला कोई नहीं था, बट मैंने ये चाहता हूं पहले से ही आप लोगों को ये सारे टर्म के बारे में पता चल जाए तो इंडस्ट्री में जाके ग्रोथ करना बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा। ग्रोथ तो सभी लोगों को मिलता है, बट वो दस साल बाद, उसका क्या फायदा है भाई, एक दो साल तीन साल के अंदर अंदर ग्रोथ करना है, इंक्रीमेंट करना है बहुत अच्छा तरीके से। किसी का दो परसेंट इंक्रीमेंट हो रहा है तो किसी का पंद्रह पच्चीस तीस परसेंट तक इंक्रीमेंट हो रहा है, किसी को प्रमोशन होकर आगे चला जा रहा है। तो ग्रोथ करना है तो नॉलेज, एक्सपीरियंस सब कुछ चाहिए भाई। तो जैसा कि आप फ्रेशर है, आप नया नया इंडस्ट्री में जाने वाला है, production डिपार्टमेंट के साथ जुड़ने वाला है, तो मैंने जितना भी टर्म के बारे में आप लोगों के साथ अभी तक बात किया हूं, और भी बहुत सारे प्रोसेस है, बहुत सारे टर्म है जिसके बारे में तो मैंने बात नहीं किया हूं आप लोगों के साथ, बट बेसिक जो टर्म है, बेसिक जो रूल्स है, जितना भी बात किया हूं आप लोगों के साथ, वो हर एक कदम में आप लोगों को मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो खत्म करने से पहले आपको सिर्फ एक ही बात कहना चाहूंगा, मैंने जितना भी टर्म के बारे में अभी तक आप लोगों के साथ बात किया हूं, सारे टर्म के बारे में आप जाके इंटरनेट पे सर्च आउट करें, सीखे, नॉलेज गेन करें। दिन में दो दो जीबी, तीन तीन जीबी तक डेटा आप लोगों ने रील्स देखने में लगा रहा है, कुछ अच्छा कुछ सीखने के लिए लगाइए, सीखे, नॉलेज गेन करें, तब जाके इंडस्ट्री में ग्रोथ मिलने वाला है भाई।